अगले साथ दिनों तक यही पर फशे रहेंगे और वो जो नाव जा रही है वो हमारा यहां से निकलने का इकलादा रास्ता थी हम ऐसे क्यों करते रहते हैं? मुझे लगा मजा आएगा इतने खुपसूरत होने के बावजूर लोग यहां पिछले 250 सारों से टिक नहीं पाए लेकिन अगले साथ दिनों तक हम भई करने की कोशिश करने बाले हैं और अंधेरा होने से पहले हमारे पास चार गहंते हैं यहां बहुत कर्मी हैं, रहने के लिए कोई जगा बनानी होगी हम यहीं पर कैम्प क्यों नहीं लगा लेते, यह जगा अच्छी लग रही है तो चलो शुरू करते हैं, हम तीनों जाकर लकडिया लेकर आएंगे और तुम दोनों कैम्प लगाएंगे हाँ, मज़े करना, चलो शौन, कमान चैंडलर कैम्प कैसे लगाते हैं, मुझे तो नहीं पता तो हम तुरंग ही काम पर लग गए लेकिन हमें सावधान रहना होगा क्यूंकि हमारे उपर दुनिया का सबसे खतरनात पेड है इसमें जहरीला रस होता है जो तुमारी जान ले सकता है अम अब भी यहां पर क्यूं खड़े है और इसी बीच, नोलन और मैक एक फारपिट बना रहे थे मेरे एसाब से तो यह काफी अच्छा बनाया है ना इसमें भी आग नहीं लगी है यह बस आग लगाने की जगा है और शौन ने हमारे कैम के लिए फ्रेम बनाना शुरू कर दिया क्या तुम्हें यकीन है यह हम पर नहीं गिरेगा लग रहा है जैसे शौन हमारे डाड है ऐसा कह सकते हो और थोड़ा और सामानी कठा करते करते हमें आसपास कुछ जानवर भी दिखाई दिये काव इन चिकंस को दो देखो यह रूक है घू तुमी तुम रहाज ने चिकंस कुद को नहीं घूमि तुम है दिनर में क्या खाया था जो कि काफी आप है आप का और आज जहां हम खाना बनाने वाले हैं, अब यहां हूँ और हम यहां पर सोने वाले हैं, इसे के साथ टूर खात्म हम अपने साथ एक survival crate लाए हैं, जिसमें खाना, पानी, और सबसे important चीज, एक flare किसी को चोट लगी तो और जब तक सूरज ढ़ला, हमने लगभग सारा काम निपटा लिया था, फिर्फ एक चीज को छोड़ कर रुको, रुको, sunscreen claimable हो गिया न, पहला दिन खत्म हो गया है, और मुझे अभी से sunburn हो रहा है करता हूँ कि आज मुझे अच्छी नीद आएगी, बस आज बारिश ना हो, कल हमें एक बड़ा कैम बनाना होगा, और हमसे मेरा मतलब है, डैड हमारे लिए एक बड़ा कैम बनाएंगे, हाँ ठीक, ओ, ओ, जी में तुम मॉम जैसे हो, Sean डैड है, अब मैं चला सोने, अगले दिन मिलेंगे, मेंद की पहली रात के दारान, हम ठूप करवटे बदल रहे थे, और हम से, मेरा मतलब है मैं, तो अच्छी बात ये है, कि हम अगले दिने से ठीक करेंगे, दूसरे दिन का में अब्जेक्टिव सिंपल है, हमें बनाना है, बड़ा रेंप्रूफ शेल्टर, एक नरम सीट, ताकि मेरा पिछवारा ना दुखे, और एक बहतर फायर फेट, मेरा पिछवारा भी दुख रहा है, हम कुछ लंबी और मजबूत लकडिया ढून रहे हैं, जिन्हें हम कैंप की उपर लगा सके, ताकि बारिश होने पर पानी उपर ना जमा होकर इस तरह से न यह कीड़े कहां से आगे, भागो, जान बचाओ, जिमी, तुम्हें एक गुई मिली है, यह मुलायम गद्दा बनेगी, तुमने यह चुराया है, नहीं, क्या इसनी चुराया है, इसे समंदर हमारे पास लाया है, तो यह चोरी नहीं हुई, ओ, यह बढ़िया, मुझे और बाकी दिन मैं चैनल और शॉन क्या आपको अग्रीड कर रहे थे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, यह भी धूप आ रही है, शाद इसलिए क्योंकि सूरज नीचे है, करीब 90% यहां पर छाओ ही रहेगी, मैंक और नोलन नारियल तोड रहे थे, ठीक है, संबल कर चा बचाई, दूसरा दिन खत्म होने बाला है, तो तुम सब को कैसा लग रहा है, मैं थग्या हूं लेकिन मजा रहा है, नोलन, बहुती बढ़िया, शाद हम इस बात से सहमत होंगे, कि हम उम्मीद से बहतर कर रहे हैं, लेकिन हम यह नहीं जानते थे, कि इस रात हमारी हालत हालने में काम आए गा, जानते हो, मैंने क्या नोटिस किया, क्या नोटिस किया, हमारे पास दस पानी की कार्ट्न थे, और अब सिर्फ 6 बचे है, आज दूसरा दिन है, जानता हूं यहाँ पर सब से मैचियर होने के नाते, मैं कहूंगा, कि यहा थो ही को पानी थोड़ा सा सं यानि इस चैनल पर पिछले दो महीनों में करीब 1.5 मिलियन डॉलर्स हा रहे हैं जार ऐसा इंट्रोडक्शन कौन देता है हाला कि हमने अपना कैम्प अप्ग्रेड किया था दूसरी रात पहली रात से भी ज्यादा बेकार थी हम नहीं जानते थे लेकिन या आईलेंड कीरे मकोडों से भारा पड़ा है जो रात भर हमें काट कर परिशान कर रहे थे और पता नहीं क्यों लेकिन चैनलर और मुझे सबसे ज्यादा परिशानी गुई मुझे कल रात बिलकुल नीम नहीं आई शायद ये मेरी अब तक की सबसे बेकार रात थी देखो सिर्फ मेरे हाथ पर कितने गाटने की निशान है देख रहे हो और जब तक हम अपनी मींद पूरी करने की कोशिश में थे आप समझी सकते हैं कि बाती तीनों बिना किसी देख रहे कि क्या कर रहे होंगे चलो मुर्गयां पकड़े नहीं चलो मचली पकड़े तो कल वहाँ इस बीच के उस कोने में मुझे और नोलन को एक नेट मिला आज हम बनाने जा रहे हैं मुर्गयों के लिए चार प्लान ये है कि हम यहां एक बड़ा नेट बिचाएंगे उसे उपर रसी से बांधेंगे अब फिर भूम फंस गई मुर्गी चलो चलो अब अगर मैं जाग रहा होता तो ऐसा कभी नहीं होने देता लेकिन ये देखते हुए कि मुझे ऐसा लग रहा था कि मानों में मरने बाला हूँ बॉइस के मन में जो आ रहा था वो कर रहे थे नेट बहुत मस्दूत है क्या ये लो हो गया इन्होंने करीब तीस मिनिट नेट को पॉफेक स्क्वेर में काटने में लगा दिये फिर इन्होंने रसी को बेड की डाली के उपर भेका नेट को चारो कोलों से बांढ़ा और ये तयार हो गया ये तयार है ये काफी अच्छा है फिर जाल के उपर चारा रखने के बाद बक्त आ गया था चिकन पकड़ने का ये क्या है मुर्यों को पकड़ने वाला जाल मुझे वर रसी दिखा होगा तो इतने वक्षे तुम सब यही कर रहे थे मुझे लगा तुम लोग कोई धंका काम कर रहे होंगे सच कहूं तो मुझे बस ये सब बक्त की बरबादी लगी क्योंकि इनके अगले तीन घंटे सिर्फ और सिर्फ इंतजार करने में बीते लेकिन पता नहीं क्यों मैक हार मानने को तैयार ही नहीं था और आखिरकार थोड़ा और इंतजार करने के बाद ये क्या है ये चिकन तो काफी शान्त है हाँ ये हमारा नया ब्रायन है उस राफ्ट वाले पंची की आदमे बता है तुमने इसके साथ इतना अच्छा बरताब किया है मुझे यकीन है कि अगर तुम इसे नीचे रखोगे तो ये भागी का लए नीचे रखो ब्रायन को नीचे रखते है ब्रायन नहीं ब्रायन तुमने ब्रायन के साथ क्या किया वो तो हमारा दोस्त है ना लेकिन मैंने उसे धोखे से पकड़ा था तो और जब तक हमने ब्रैन को पकड़ कर वापस आजाद किया यहां का तापमान काफी गिर चुका था जिससे हम सबको इतनी ताकत मिल चुकी थी कि हम एक एडवेंचर पर जा सके मेरे पीछे वो आइलेंड देख रहे हो हम वहाँ पर जाने वाले हैं मैक चलो चले मैं जानता हूँ आपकी आज सोच रहे होंगे इतने अच्छे आइलेंड को छोड़कर हम समंदिर के बीच एक चक्टान पर क्यों जा रहे हैं और जच कहूं तो मुझे इत का जवाब नहीं बता है सब का कोई मतलब नहीं है मुझे लगता है हम यह सिर्फ बढाब वाद कर रहे हैं हम पानी अनी खम क्यों परवाब कर रहे हैं तुम क्या कर रहे हूब आख रहे हूं? सब्सक्राइब कर दो देखो वो लेहरे काफी बड़ी लग रही है युव गट पेस्ट दिल्स फूड और नाउ पूं थांदा वो हमारी तरफ ही आ रही है कि यह बड़ी रहे है बस पॉंच गहें अगार है देखो हमारे पीछे आईलेंड दिख रहा है और हम यहां पर हैं जड़ा देखो दो दोनों तरफ पानी कैसे टक्रा रहा है यह चट्टाने बहुत फिसलन भरी है अब उपर जा रहे है ओ गाश ओ यह तो कमाल का है बात क्या नजारा है हमने कर दिखाया पता नहीं य जलने के कुछ घंटों पहले यह बारिश की बुदने थी हमने नोटिस किया कि एक आंध ही हमारी और बढ़ रही थी हम आइलेंड पर साहज गये फोरकाट ने कहां कि आज बारिश नहीं होगी लेकिन सामने विशाल बादल है तो हमें तयार होना होगा चलो बहुत को फिक्स करो नहीं और सुरज के ढ़लने के बाद हम अपने और बहतर कैप में बैठे और बारिश के खत्म होने का इंधार किया और सबसे बुरी बात यह है कि यहां कुछ भी हो सकता है यहां इतना अंधेरा है कि हम यह भी ने देख सकते कि बारिश कितनी करीब है लेकिन हमारा आइलेंड के बगल से निकल गया लेकिन मैं इतना कहूंगा कि आगे इस वीडियो में हमारा नसीब इतना अच्छा नहीं होगा आइलेंड पर चार दिन बिताने के बाद हमारा सुभा का रूटीन कुछ ऐसा हो चुका था पहले हम उठकर शिकायत करते हैं कि हमारी नींद कि फिर हम बाथरूम जाते हैं कभी-कभी साथ में तुम लोगों के साथ सुसु करने में डर लग रहा है और फिर एक बार और इंस्टेंट पूड़ खाएंगे हम सब इंस्टेंट पूड़ खाकर तंग आ चुके हैं तो मान लो कि हमारे पास एक उपाय है ठीक है मेरा साथ सिर या या फिर बहुत बुरा जाइब बहुत बुरा प्लान थोड़ा खतरनाग था लेकिन काफी सिंपल भी मैक एक इंसानी मोटर बोट के रूप में काम करेगा और शॉन और नोलन को समुद्र के गहराई तक हीच कर लेकर जाएगा और क्योंकि शॉन सबाइवल में हम सब का वो उन बचलियों को पकड़ कर हमारे खानी के लिए वापस आइमिंड पर ले आएगा रसी को पकड़ा है ना और मैं लगबच 500 फीट की लाया हूं जिससे वो बंदे हैं तो अगर उन्हें मदद चाहिए होगी तो हम उन्हें खीच लेंगे है ना चानला हाँ क्या रसी और अब देखो हम बीच से कितनी दूर हैं ऐसा हो ही नहीं सकता कि उन्हें सी सिखनस ना हो ओ उस अंधी को देखो दोस्तों पर चल्दी करना होगा वो बारिश है हाँ बारिश मुझे लग रहे है कि रसी कहीं से डूट चुकी है हाँ नो जानते हो हम क्या कर सकते है मचली पकड मचली बिल गई पकड़े रोखो पकड़े रोखो पकड़े रोखो और दो घंटी की महनत के बाद जिसमें 200 मचलीों जितनी कैलरीज घर चुई होगी उन्होंने पकड़ी सिल्फ एक ही मचली इस देखा सकता ना बिलकुल यह किसी सूपर मार्केट से लाई हुई मचली की त सबसे पहले अपनी चड़ी से बैक्तिरिया को जला कर मारो मुझे यह पता ही नहीं है लगता है तुमने पहले भी स्मॉज खाए हैं मेरी खुद की एक चॉकलेट फैक्टरी है तुम यह क्या कर रहे हो औरे यार नाई फीस्टिब्स चॉकलेट को लेकर उसे इस तरह से दब हमारी किसमत तो देखो जैसे ही हम सोने गई बारिश शुरू हो गई ऐसा क्यों है कि सवाइवल वीडियो बनाते वक्त बारिश तर्फ तभी होती है जब हम सोने की कोशिश कर रहे हूं हमारा चौथा दिन पूरी तरह सफल ना हाँ हाँ थाई का ने चिकिन पकड़ी और मैं आज दिन है पांच वा यह मैं कहने वाला था हमने साइलेंट को इसलिए चुना क्योंकि यहां पर बहुत सारे पुराने घर या खंडर हैं आप इन्हें जो चाहीं बला सकते हैं और हाला कि वह इस पहाड़ के ऊपर है मैं कहता हूं कि आज हमें वहीं एक्स्टोर करने चाहि तो मुझे नहीं रोक सकते हैं तुम इसे नहीं खा सकते मुझे नहीं रोक सकते हैं और त्यांव को बचाने के बाद मक्त आ गया था खंड रोग को देखने का ठीक है चलो चले पानि लग भग खतम हो चुका है मुझे एडवेंचर पर जाने के लिए पानी चाहिए वापस आने तक में अर्याल पानी से बरने की कोशिश करता हूं चलो चलो चलते रहो मैं बसा ही रहा हूं ये लोग यह नहीं जानते कि मैंने प पहार है लेकिन अब तक हमने पहार चड़ना शुरू भी नहीं किया है और जब तक हम ये पहार चड़ रहे हैं मैं बॉइस को वेस्टन यूनियन के बार में बताता हूं वेस्टन यूनियन की मदद से आप कहीं भी रहकर अपने परिवार और दोस्तों को पैसे भीज सकते हैं हम उपर जा रहे हैं तुम अपना बताते रहो जेंब रुको मेरे लिए हम वहां उपर तक जा रहे हैं आपको बता दूं कि बेस्टन यूनियन का एक प्री वेब साइट और एब भी है जो सिंपल और सिक्योर है तो मेरी दादी भी इस्तमाल कर पाईगी तुम्हारी दादी मैंने बेस्टन यूनियन के इस्तमाल करके उस आजमी को पैसे देने में जानते हूं मेरे पैसे पहुच गए यूस में रहता हूं धो हम अपने पीट से कितनी दूर आ गये हैं वहां वहां रिंबव है तुम लोगों को निराश नहीं करना लेकिन वह बारिश के बादल है व शॉन दिख रहा है दूट वो कैम बना रहा है और साथ ही डिनर भी शॉन मैं उन्हें देख सकता हूं उसके सुन लिया वोड़ियो तू हाथ हिलाओ वो वेप कर रहा है क्या इस रास्ते से वापस आने पर अंधिर होगा हम देखेंगे कैसे उसके बारे में बाद में सोचेंगे वगर कोई यहां से फिसला तो बहुत बुरा होगा तुम ठीक हो मैं जिन्दा हूं आपको बो दिख रहा है बॉइस कमान यहां पर आजाओ अंदर फान पानि घ्लाएक पॉप आईसे खोलते ज़ंते युझा डाउन आप कि अच्छा खरन आ है यह इसं तेक्से ईपना ऑन करने क्लाता तैका यहिस daha आट लारी था इस तस्म्ने तुम्झा श आपको जारे थेढकिन उन डेक्छ्ट्रुन चुन कOT L cathedral खाने थेवह्शा कीै क्योंकि मुझे तो लगता है कि तुम बई कर रहे हो मैंने ऐसा इसी लिए किया ताकि मैं तुम्हें जीतने का एक और मौका दे सको यह जूट है लेकिन यह आखरी मौका होगा तुम हमारा लास्ट वीडियो देखो तुम कमेंट्स पोल रहे थे मैं को वापस लाओ वापस ला यह तो ड्रामना है महां उपर एक कैक्टस क्यों है क्या कैक्टस महां उपर चड़कर पहुचा या फिर किसी ने उसे महां पर लगाया है कैक्टस ऊपर कैसे चड़ पाएगा जैमें उसके पास टांगे नहीं है चलो आप दूसरी तरफ जाकर देखते हैं महां पर कुछ और खंडर है यह कितना अखुद है तरह देखो यह बेड़ कैसे ही बथरों के चारों लिप्टा है क्या गैंक को यहां पर मजा आ रहा है क्योंकि मजें तीसरा मौका मिला हां बहुत ज्यादा ठीक है इसे चोड़ो क्या तुम दोनों को मज़ा आया नहीं उस वाक्स पे दूब रहा था और अपने कैप वावस जाने से पहले हम सबसे ऊपर वाली चोटी पर चड़े नजारी का मजा लेने दुनिया में और कोई नहीं है जिसके साथ मैं पहार चड़ने का मजा लेना चाहूंगा थांकि यह लेकिन उसके अलाबा कोई नहीं तो एक बात को मुझे यह पर हमेशा याद रहने वाला मुझे भी मुझे लगता है इस नजारे ने यात्रा को सफल कर लिया अब यह बारिश से भी बैचा रहेगा नारियल पानी खाना तेयार है और पानी भी जादा है कापी अंधिरा हो गया है मेरा मतलब आप इसे जंगल में देश नहीं पाए नहीं थी आगे जाकर हमारा रास्ता खत्म हो गया जो कि जंगल के बीच होनी की वजह से थोड़ा ज्यादा भयाना यह रास्ता कौन सा है इस तरफ जाना है या उस तरफ रुको मुझे तीन अलग अलग रास्ते दिख रहे हैं यह देखो यह एक यहां है और एक यहां है और पारिश भी शीरू हो गई थी तुम्हें यकिन है यह रास्ता सही है जो इस तरफ आख जार यहां हो तो यह बहुत बुरा है यहां बहुत दसलन है मुझे नहीं लगता कि हम इस रास्ते से आए थे ओ ओ मैं मूग के बल गर गर जाता और हमें लग रहा था कि इस बुरा तीसरी मुसीबत भी थी जिससे हमें बचना था तुम्हारे उपर दुन्या का सब से खतरनाग पेड है बारिश की बूंदे इस पर से जहर लाकर तुम्हारी स्किन जलाएगी जहत आपल साप से जड़ा बच कर क्योंकि अभी बारिश हुई थी अब हम हम क्या करना चाहिए अब तेर को अपने ओपर गिरने मत दो मैं 10,000 परसनल हूँ कि यही वो अपल ट्री है मतलब हम करीब है हमने सही रास्ता चुना हो या ना हो हम यह तो जानते थे कि हम कैंप के बहुत करीब है यह रेट है शुक्रे है हम बच्छे है कैंप वहाँ पर है और हमारे पास शौन क का एक मौका है किया हम उसका फायदा उठाएंगे हां बिलकुल ठीक है तुमने मुझे डरा दिया हम पाँच गया हम लोटा है मैंने तुम्हारे लिए खाना और नारियल पाने रखाएंगे है थैंक यस बॉइस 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 वाओ स्वात कोकरनट जसा है उस प्रक के बाद हमने खाया नहाया और खुद को सुखाते सुखाते हमने थोड़ा निकाल कर तारों को नहारा क्योंकि समंदर के बीचों बीच होने पर लगता है मानों आप किसी दूसरे ही ग्रहे पर हो लेकिन रात में कुछ ऐसा होने वाला था जिसका हम सब को चैलेंज के शुरुआत से ही डर था तुम्हें मैंसस हुआ? ना इस बाड यूज क्या हमकी छट पर बहुत सारा पानी जबाए है मुझे नहीं बता इसके नीचे रहना और सुरक्षित होगा या लिए इस छट को बहतर बनाने की हमारी नाथ कोशिशों के बावजूद बारिश का पानी इसके उपर जमा हो रहा आप, ओ माई काड हम लोग तो देख आए काम से मैं इस बारिश की बज़ा से रात भर बहुत परेशान हुआ और दो घंटों की लगातार बारिश के बाद एक टूटा हुआ कैंग और गेले बिस्तरों की बज़ा से मुझे नहीं लगता कि हम मेंसे कोई भी आज रात सो पान पिछली रात की बारिश बहुत भयानक थी मुझे ने रगता मुझे कभी इतनी ज्यादा अधर लगी तुम आज क्या करना चाहते हो नोला पता नहीं मैं बस यहां लेटा रहूंगा मैं तो बस यहां से बाहर निकलना चाहता हूँ मैं जूट नहीं कहूंगा यह जगा सपना है और छे दिनों की कडी महनक के बाद हमारी मेंटल हेल्थ को भी पुरी तरह सर करने लगा आप सिर्फ कैंट फूड खाकर धूप में इस तरह ज्यादा वक्त के लिए नहीं घूम सकते आपको बिलकुल भी अच्छा फील नहीं होता मुझे अजीब लग रहा है मेरा स के साथ शुरुबात की और यह अच्छा है और यह अन्यूज्वल ब्रेक्फस्ट खाने के बाद हम वापस पहले की तरह नॉर्मल हो रहे थे दोले तुमने ठीक बीच में उसे फेका और यह साफ हो गया था कि हम सिक्स्त देख कैसे सबाइद करने बाले हैं एक दूसरे के सा मजे करके हैं और मुझे एहसास होने लगा वहले ही हम सभी ने बहुत कश्ट सहे हैं हमने दुनिया की सबसे भारी सीट क्यू चुनी यह पूरी यात्रा काफी मौज मस्ती और एडवेंचर से भरी रही हमने कर दिखाया ऐसे पर ढूनना बहुत मुश्किल होते हैं और जब म हमारी चनौती का छटा दिन आखिर कार खत्म होने ही वाला था हम अपनी आखरी रात को एक बड़ी आग के साथ सेलिबरेट कर रहे हैं लेकिन यह हम सब को जला रही है हो मैं जला यह कुछ यादा ही बड़ी है कल जब हम सब जागेंगे तो चालेंज खत्म हो चुका होगा और जैसे ही साथ में दिन सूर जुगा मुझे यहां से बाहर निगाओ को क्लीन करते वक्त हमारी दिमाग में बस एक ही चीज थी कि यहां पे निकल कर वापस कभी भी नहीं आना है और जाने से पहुत